हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपका एग्जाम गुरु अकेडमी में। दोस्तों, ये ज्योग्राफी का मेरा पांचवा लेक्चर है। इससे पहले मैंने चार वीडियोस अपलोड कर दिए हैं। पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि बिग बैंग थियरी क्या है और ब्रह्मांड का निर्माण कैसे हुआ, ठीक है। तो उसी लेक्चर के क्रम में आज पांचवें लेक्चर में हम जानेंगे आकाश गंगा तथा तारों का निर्माण कैसे हुआ। तो थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाते हैं। कल हमने चर्चा की थी एक छोटे गोलक की, ठीक है, यानी एकाक परमाणु की। तो उसमें हमने देखा था कि कैसे महाविस्फोट हुआ था। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको डेली जियोग्राफी और करंट अफेयर के अपडेट मिलते रहें, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और इसको शेयर करके अपने दोस्तों तक पहुंचाएँ ताकि वो भी जियोग्राफी के फ्री क्लासेस का लाभ ले सकें। क्योंकि अगर वो किसी कोचिंग में जाएंगे तो उनको फ़ीस देना पड़ेगा, यहाँ सब कुछ फ्री मिल रहा है, ठीक है। तो ज्ञान के प्रकाश को हर तरफ फैलने दीजिए, इसलिए वीडियो को शेयर कीजिए। तो थोड़ा सा फ्लैशबैक पे जाते हैं। हमने छोटे गोलक यानी एकाक परमाणु की बात की थी, जिसकी डेंसिटी यानी कि घनत्व जो है और तापमान यानी कि टेम्परेचर दोनों जो है इनफाइनाइट थे, यानी कि बहुत ज़्यादा थे, ठीक है। इसका अनुमान नहीं लगाया सकता है। लेकिन जो है इसका आयतन जो है वो बहुत ही कम था, ठीक है। तो अगर उसका आयतन कम है, टेम्परेचर ज़्यादा है और डेंसिटी ज़्यादा है तो उसमें विस्फोट तो होना ही है, ठीक है। तो उसमें जो है महाविस्फोट हुआ, ठीक है, जिसको हमने ब्रह्मांड विस्फोट यानी कॉस्मिक एक्सप्लोजन कहा था, ठीक है। और इसको हमने बिग बैंग की संज्ञा दी थी। और फिर हमने देखा था कि बिग बैंग के तीन मिनट बाद ही पहले परमाणु का निर्माण स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो परमाणुओं के निर्माण के बाद धीरे धीरे गैसों का निर्माण स्टार्ट हुआ। उसके बाद हम देखते हैं आगे क्या हुआ। तो प्रारंभिक ब्रह्मांड में ऊर्जा और पदार्थ का वितरण समान नहीं था। घनत्व में आरंभिक भिन्नता से गुरुत्वाकर्षण बलों में भिन्नता आई, जिसके परिणाम स्वरूप पदार्थों का एकत्रीकरण हुआ और यही एकत्रीकरण आकाश गंगाओं के निर्माण का आधार बना, ठीक है। तो उसके बाद जो है आकाश गंगाओं का निर्माण हुआ और एक आकाश गंगा असंख्य तारों का समूह होती है। तो आपसे परीक्षा में अगर पूछा जाए आकाश गंगा क्या होती है तो आपका उत्तर होगा आकाश गंगा असंख्य तारों का समूह होती है। आपको मैं फिगर दिखाता हूँ, देखिए इसमें कई सारे स्टार्स यानी तारे जो है एक ग्रुप में मतलब समूह में है, ठीक है। और इनको हम संयुक्त रूप से जो है आकाश गंगा कहते हैं। आकाश गंगाओं का विस्तार इतना अधिक होता है कि उनकी दूरी हजारों प्रकाश वर्षों में मापी जाती है, ठीक है। तो प्रकाश वर्ष जो है ये दूरी का मापक मापक है। कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि उसको जो है बताते हैं कि ये दूरी का मापक नहीं है, ये जो है समय का मात्रक है। तो आगे हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे प्रकाश वर्ष क्या होता है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि आकाश गंगाओं का विस्तार इतना अधिक होता है कि उनकी दूरी जो है हजारों प्रकाश वर्षों में होती है। एक अकेली आकाश गंगा का व्यास अस्सी हज़ार से एक लाख पचास हज़ार प्रकाश वर्ष हो सकता है, ठीक है। तो अगर आपसे परीक्षा में पूछे कि आकाश गंगा का व्यास कितना हो सकता है तो अस्सी हज़ार से एक लाख पचास हज़ार प्रकाश वर्ष हो सकता है। ये आकाश गंगा का चित्र है और ये और भी क्लियर चित्र है। इसमें कई सारे आपको जो है स्टार्स यानी तारों के समूह दिखाई दे रहे हैं।
एक आकाशगंगा के निर्माण की शुरुआत हाइड्रोजन गैस से बने विशाल बादलों के संचयन से होती है, जिसे निहारिका या नेब्यूला कहते हैं, ठीक है। तो निहारिका और नेब्यूला एक ही चीज़ है और इसका निर्माण हाइड्रोजन गैस से बने विशाल बादलों से हुआ है। तो एक प्रश्न और निकल के आता है यहाँ से कि निहारिका क्या है। निहारिका हाइड्रोजन गैस से बने विशाल बादलों का समूह है, ठीक है, तो उसको हम निहारिका कहते हैं। और इसी बढ़ती हुई निहारिका में गैसों के झुंड विकसित होते हैं तथा ये झुंड बढ़ते बढ़ते घने गैसीय पिंडों में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। और इन्हीं पिंडों को हम तारा कहते हैं, यानी स्टार कहते हैं, ठीक है। तो जो गैसों के झुंड होते हैं बढ़ते बढ़ते क्या होते हैं, बहुत बड़े गैसीय पिंड में कन्वर्ट हो जाते हैं। जैसे हमारा सूर्य है, ठीक है, तो ये भी गैसीय पिंड है, एक गैस का गोला है और जिसको हम स्टार बोलते हैं, तारा बोलते हैं, ठीक है। वैज्ञानिकों का मत है कि तारों का निर्माण लगभग पाँच से छः अरब वर्ष पहले हुआ है। तो एक प्रश्न और निकल के यहाँ से आता है कि अगर एग्जाम में पूछता है कि वैज्ञानिकों के मत के अनुसार तारों का निर्माण कितने वर्ष पहले हुआ, तो पाँच से छः अरब वर्ष पहले हुआ था, ठीक है। इस लाइनों को रट जाइए आप। तो ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक करना मत भूलिए और शेयर ज़रूर करें ताकि और भी लोग इसका लाभ उठा सकें। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.